हेलो एवरीवन, आज हम सीखेंगे how to draw easy diagrams of human respiratory mechanism. Okay, तो यहाँ हम मैकेनिज्म की बात कर रहे हैं रेस्पिरेशन का, तो यहाँ हम टू डायग्राम सीखेंगे आज। One is of inhalation and other is of exhalation. Inhalation के डायग्राम में सबसे पहले देखिए किस तरह से मैंने आउटर स्ट्रक्चर बना लिया इजीली, है ना। आप पेंसिल भी यूज़ कर सकते हो यहाँ पे। Uh, जब आपने एक बार शेप दे दी आउटर स्ट्रक्चर की, देन फर्स्ट ऑफ ऑल आपने बिल्कुल नेक रीजन के पास स्ट्रेट डाउन एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है। इसी तरह से आप दूसरी लाइन ड्रॉ कर लीजिए। सिंपल वे है ड्रॉ करने का ये। यहाँ से हमारे लंग्स स्टार्ट होते हैं, ठीक है। तो जो हमारी रिब्स है ना, वो लॉन्गेस्ट बोन के साथ अटैच्ड हैं सेंटर में, जिसको हम कहते हैं स्टर्नम। ओके, तो स्टर्नम के साथ ये सारी रिब्स अटैच्ड हैं। तो पहले लंग्स की शेप ड्रॉ करेंगे, जस्ट लाइक दिस। यस, दूसरी तरफ भी इसी तरह से आप ड्रॉ कीजिए। Yes, very good, like this. Yes, साथ साथ में ट्राई करोगे आप तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, ठीक है। तो ये हमारी रिब्स का स्ट्रक्चर है। क्योंकि इनहेलेशन की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर इस तरह से पोजीशन आएगी आपकी रिब्स की, ठीक है। तो आपको पता है there are twelve pairs of ribs in our body, जिसमें से जो लास्ट पेयर है that is not attach to sternum, वो फ्री होता है, तो फ्री रिब्स को हम फ्लोटिंग रिब्स भी बोलते हैं, है ना। तो ये साथ साथ में मैं आपको इसकी नॉलेज भी देती रहूँगी। इस तरह से आपने रिब्स ड्रॉ कर ली एक साइड की। Now in the same manner draw the ribs of other lung also like this. Yes, this is the easiest way to draw the ribs. देखिए मैंने कितनी आसानी से कर्व ले रही हूँ। आपने इस बात का ध्यान रखना है कि सेंटर में जो ये आपको ब्लैंक पोर्शन दिख रहा है ना, दिस इज योर स्टर्नम, जहाँ से ये रिब्स जो हैं अटैच्ड हैं। रिब्स का फंक्शन क्या था? They protect the internal part of the lungs, okay, and helps in the mechanism of breathing. ये जो एरो शो किया मैंने अभी, ये आपको डायरेक्शन बताता है इनहेलेशन में। We are inhaling oxygen, okay, then this is air is drawn in, okay, oxygen is going inside our lungs. Inhaling process is this. तो रिब्स की पोजीशन क्या होगी इसमें? तो आप इनहेल कीजिए, जस्ट करके देखिए, आप उसको फील करोगे अपनी चेस्ट कैविटी में। रिब्स जो हैं they move outwards, okay, they moves out.
इसी तरह से आपने एरोज की जो डायरेक्शन है उससे शो करना है रिब्स की पोजीशन को। ये जो मैंने अभी ड्रॉ किया, this is your diaphragm. Okay, तो डायफ्रैग क्या था? This is the large muscle which helps in the breathing, और चेस्ट कैविटी में है ये आपके, तो ये हेल्प करती है इनहेलिंग और एक्सहेलिंग में, ब्रीदिंग मैकेनिज्म में। तो इसकी पोजीशन कैसी होगी? It moves downward. Okay, जैसे हमने इनहेल किया तो इसने वैक्यूम क्रिएट करना है ना अंदर, ताकि जो आपकी एयर है वो अंदर की तरफ आए। तो ये क्या होगा? डायफ्राम की position, it moves downwards. Okay, अपनी ओरिजिनल पोजीशन से हट के नीचे की तरफ मूव करेगी। इसको हम कॉन्ट्रैक्ट भी बोलते हैं। ओके, तो this is your diagram of inhalation. आप दूसरी तरफ भी रिब्स की जो मूवमेंट है बाहर की तरफ मैंने एरो शो किया है। अगर आप एरो गलत लगाओगे तो एग्जाम्स में आपके मार्क्स कट हो जाएँगे। ठीक है, तो आपने मूवमेंट जब इनहेलेशन की दिखानी है तो यहाँ पे आपने जो रिब्स की डायरेक्शन है ना बेटा, वो बाहर की तरफ, एरो का जो साइन है वो बाहर की तरफ आपका होना चाहिए। फिर आप क्लियर करने के लिए रिब्स को आप कलरिंग कर सकते हो यहाँ पे। You can use light pink colour और ब्राउन ऑल्सो। ओके, तो इस तरह से डिस्टिंग्विश करने में इजी हो जाएगा आपको that ribs they are moving outwards. तो रेस्पिरेशन जब हम लोग ह्यूमन बींग्स की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो इस मैकेनिज्म को समझना बहुत ज़रूरी है हमारे लिए। और इनहेलेशन में मैं आपको बता दूँ आपकी जनरल नॉलेज के लिए कि हम 21% जो ऑक्सीजन है वो इनहेल करते हैं। ओके, कितना अमाउंट होता है उसमें ऑक्सीजन का? 21%। लेकिन इसके साथ साथ 0.04% होता है इसमें कार्बन डाइऑक्साइड का। ओके, अकेला हम ऑक्सीजन इनहेल नहीं करते, उसके साथ साथ 0.04% कार्बन डाइऑक्साइड भी इनहेल करते हैं। तो ये मुझे इम्पॉर्टेंट लगा आपको बताना, तो मैंने आपको बता दिया। ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी पूछा जाता है क्वेश्चन कि कितना प्रोपोर्शन एयर का CO2 and oxygen जो है हम लोग ह्यूमन बींग्स जो हैं इनहेल करते हैं। ओके, इस तरह से यस।
एक तरफ मैंने रिब्स को डार्कन किया है, दूसरी तरफ एम्प्टी स्पेस को। ओके, तो रिब्स जब मूव आउट होती हैं तो इन्होंने स्पेस देनी है एयर को, ताकि मैक्सिमम जो आपका ऑक्सीजन है वो फिल हो सके, लंग्स में एंटर कर सके। इसी तरह से जो मैंने डायफ्राम की आपको मूवमेंट बताई कि वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में जाता है, तो उसका भी रीज़न है, साइंटिफिक रीज़न है, वो इसलिए कि उसने वैक्यूम क्रिएट करना है। ओके, ताकि अंदर स्पेस मिले और बाहर जहाँ एयर प्रेशर ज़्यादा है तो आपको पता ही है ना ये डिफ्यूजन का law from high to low, ठीक है, गैसियस एक्सचेंज में, तो बाहर से एयर जो है वो ज़्यादा प्रेशर है वहाँ पे, अंदर कम है, तो it rushes inside the lungs. That is why the ribs move out and diaphragm moves downward. Okay, this is the basic reason behind this respiratory mechanism of inhaling. So this is your diagram of inhalation. इस तरह से आप सुंदर सा डायग्राम अपनी नोटबुक में बना लोगे। हेडिंग दे देते हैं इसे। Yes, now draw this diagram in your fair notebooks. इसके बाद हम बात करेंगे हमारे जो नेक्स्ट पार्ट है रेस्पिरेटरी मैकेनिज्म का, very important, that is exhalation of carbon dioxide. तो उसका मैकेनिज्म भी हम समझ लेते हैं किस तरह से ड्रॉ करना है। तो जिस, आ, तरह से हमने इनहेलेशन में आउटर मार्किंग कर ली थी अपने नेक शोल्डर एरिया की, उसी तरह से एक्सहेलेशन में भी कर लेंगे, like this. Yes, very easy way. आप एक बार मेरे साथ ट्राई करोगे तो हंड्रेड परसेंट आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। तो इनहेलेशन में थोड़ी बहुत दिक्कत हुई भी होगी, तो अभी तो आपको प्रैक्टिस हो गई होगी, सेकेंड टाइम कर रहे हो। सेम स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है पहले आपने। यस, ये लंग्स हैं आपके, ये स्टर्नम यहाँ एंड हो रही है। यस, इसी तरह से दूसरी तरफ भी ड्रॉ कर लीजिए। Very good, very simple way, I am telling you the simple way. Yes, now draw your ribs. अब ये मैकेनिज्म बेटा फिजिकली हम लोग फील कर सकते हैं इसको, ठीक है। इनहेलिंग और एक्सहेलिंग के टाइम पे अपनी रिब्स को टच करके फील कर सकते हैं कि whether they are moving inside और whether they are moving outward. तो डायग्राम में तो मेन आपका ये है कि जब आप एरोज शो करते हो ना, वहाँ आप डायरेक्शन दिखाते हो रिब्स की कि whether they are moving outward और back. तो इस डायग्राम में देखिए कितने इजीली मैंने रिब्स ड्रॉ की हैं। Yes, like this. Come down, then take turn again. Yes, very good. Draw like this. Is there any difficulty? मुझे तो नहीं लगता। Yes, very good, very nice. Yes, तो this is the diagram. Now label this. Yes, in this exhaling process we are exhaling carbon dioxide. Okay, तो कार्बन डाइऑक्साइड में हम यहाँ पे क्या लेबल करेंगे? Air forced out. Okay, forced out क्यों लिखा है ये भी मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि, आ, जो रिब्स हैं आपकी, now they moves back to their original shape. Okay, they moves back, तो इन्होंने अपनी स्पेस ले ली है ना। इसी तरीके से जो नीचे हम मसल्स बनाएँगे, मसल्स देखिए नीचे, यस, इस तरह से जब हम मसल्स ड्रॉ करेंगे डायफ्राम, तो ये अपनी ओरिजिनल शेप में है। जैसे इसकी शेप होती है ना, उसमें बैक आ जाएगा, इट रिलैक्सेस। तो रिलैक्स जब होगा तो ये अपनी स्पेस पे आ गया। अब अंदर CO2 को इतनी स्पेस नहीं मिल रही है, तो ये डायफ्राम जो मसल है ये पुश करेगी एयर को, है ना, क्योंकि उसका प्रेशर ज्यादा हो गया अंदर, स्पेस कम होने की वजह से, तो ये एयर को पुश करेगी इन आउटवर्ड डायरेक्शन की, भाई बाहर निकल जाओ, अब CO2 आपका कोई काम नहीं है यहाँ पे। सो एयर फोर्स्ड आउट। तो ये डायरेक्शंस हमेशा याद रखो। एक्सहेलिंग के टाइम पे ribs are moving back to their original shape and also diaphragm moves back. तो this is your diagram of exhalation. और एक्सहेलिंग में आप लोग कार्बन डाइऑक्साइड कितनी एक्सहेल कर रहे हो वो भी बताना ज़रूरी है। तो that is your 4.4 and oxygen 16.4 exhale कर रहे हो साथ में, ठीक है। CO2 4.4% एक्सहेल कर रहे हो। तो दिस इज योर।